भारत के लिए फिर एक बार काफ़ी बड़ी खुशखबरी की बात है बिकॉज़ हमारी ICF rail coach factory Kapurthala, modern coach factory Raebareli, इनके अलावा अब प्राइवेट सेक्टर काफ़ी दिलचस्पी दिखा रहा है काफ़ी फ्यूचरिस्टिक ट्रेन्स डिज़ाइन, डेवलप और मैन्युफैक्चर करने के लिए। और ऐसी ही एक भारतीय कंपनी हैदराबाद में अपने जाल को फैला चुकी है और बन चुकी है India largest private rail coach factory. So आज की इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में जानकारी देंगे, साथ में हम आपको बताएंगे कि चाइना की सीआरआरसी ने कौन सी वो चार स्ट्रैटेजीज अपनाई जिसके दम पर आज वो इतने ज़्यादा मॉडर्न बन पाए हैं और दुनिया भर में उनका दबदबा है। अपार्ट फ्रॉम दैट, ऐसी भारत की ही प्राइवेट कंपनीज कैसे भारतीय रेलवे को पूरा ट्रांसफॉर्म कर सकती है, क्या दम रखती है, इन सब के बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। So without any further delay let's get started. सबसे पहले बात कर लेते हैं ये मेजर डेवलपमेंट की, जहां इंडिया की largest private rail coach factory बन चुकी है Medha Servo Drive Private Limited. Telangana based ये कंपनी है जो कि डिजाइन और मैन्युफैक्चर करती है काफ़ी ज़्यादा complex electrical and electronics for railway products. हाल ही में इन्होंने हैदराबाद के रंगारेड्डी डिस्ट्रिक्ट में largest private rail coach factory का उद्घाटन किया। इस कंपनी का उद्घाटन चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव ने किया और साथ ही में काफ़ी ज़्यादा खुशी जताई कि पहला ऑर्डर उनको मुंबई की मोनोरेल की तरफ से दिया गया है। 2017 में Telangana state industrial infrastructure corporation और मेधा ग्रुप, इन दोनों ने एक एमओयू साइन किया था इस प्राइवेट रेल कोच फैक्ट्री को इस्टेब्लिश करने के लिए। और फाइनली 2020 के बाद जब शुरुआत की गई, अब ये पूरी तरह से बन चुकी है। खैर, अब इस प्राइवेट कोच फैक्ट्री में बनाए जाएंगे काफ़ी advance 500 coaches, 50 locomotives per year with an investment of 1000 crore rupees. ये इतनी ज़्यादा एडवांस ऑटोमेटेड फैक्ट्री होगी कि यहाँ पर पूरी की पूरी train sets, locomotives, metro trains, monorails सभी बनाए जा सकते हैं under just one roof. Medha claim करती है कि पूरे भारत में इकलौती ये ऐसी कंपनी है जिनके पास in house research and development facility है। करंटली भारतीय रेलवे को ये बोगी सप्लाई करता है, लेकिन अब से ये काफ़ी advance monorail train sets और आने वाले समय में तो फ्यूचरिस्टिक स्लीपर कोचेस भी भारतीय रेलवे को सौंपेंगे। अब हम जानते हैं कि कैसे चाइना की सीआरआरसी ने आज के समय में इतना ज़्यादा दबदबा फैलाया हुआ है। सबसे पहले आपको बता दें कि ये पूरे दुनिया की world's largest rolling stock manufacturer है। 2015 में इसे फॉर्म किया गया था। Basically two state owned railway companies को मर्ज करके इस बड़ी जायंट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को फॉर्म किया गया। सो, कौन सी वो चार बातें हैं जिसे सीखकर हम भी ऐसी amazing कंपनी बना सकते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले है modern technology. चाइना शायद पहली ऐसी कंट्री है जो फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी को सबसे पहले अडॉप्ट करने के लिए लाइन में लगा रहता है। हमारे पास भी काफ़ी एडवांस टेक्नोलॉजीज है, लेकिन वो पेटेंट तक ही सीमित रहती हैं। उसका एडॉप्शन, मास स्केल तक उसका बेनिफिट फैलाना इतना कभी हो ही नहीं पाता। दूसरा पॉइंट है एफिशिएंसी। तो चाइना के सीआरआरसी कंपनी ने खुद का एक ऐसा न्यू सिस्टम डेवलप किया है जो कि पूरी ट्रेन का परफॉर्मेंस ट्रैक करता है। ये परफॉर्मेंस रिपोर्ट कार्ड जनरेट होता है और इससे बेसिकली जितने भी डिलेस है उन सबको रिड्यूस कर दिया जाता है। ऑन टाइम परफॉर्मेंस तेज़ी से इंप्रूव होती है और ओवरऑल प्रॉपर फंक्शनिंग होता है पूरे रेलवे सिस्टम का। थर्ड पॉइंट है सेफ्टी। सीआरआरसी ने हमेशा सेफ्टी को इतनी ज़्यादा टॉप प्रायोरिटी दी है कि उनकी जितनी भी ट्रेन्स है वो सारी की सारी इक्विप आती है विद ऑटोमेटिक ब्रेकिंग सिस्टम, जो कि ट्रेन को ऑटोमेटिकली इमरजेंसी समय में खुद ही रोक देगा। और finally last but not the least, चौथा सबसे बड़ा पॉइंट जिस पर सीआरआरसी ने फोकस किया था तो वो है एक्सपोर्ट। न केवल ही चाइना में लेकिन पूरी दुनिया में बेचेंगे, ऐसा इनका मकसद था। और आज के समय में ये लीडिंग सप्लायर है टू ब्राज़ील, इंडिया में भी काफ़ी Metro trains इनकी है, रशिया, यूएस और ऐसे तमाम सारे कंट्रीज में। अगर इन चार बातों पर हमारी देश की कंपनीज और साथ ही में सरकार और प्राइवेट दोनों साथ मिलकर फोकस करें तो कोई वो ताकत नहीं है जो कि हमें रोक सकती है वर्ल्ड रेलवे सेक्टर को डोमिनेट करने के लिए। इसके बारे में आपकी क्या राय है अपनी डेफिनेटली कमेंट्स बताइएगा।